आज हम बात करेंगे ऐसे facts के बारे में जो आपने शायद पहले कभी नहीं सुना होगा हमारी अपनी human body के बारे में हमारी body के अंदर कैसे amazing चीजे होती हैं और वो कैसे काम करती है यह जानकर आप भी हैरान रह जाएंगे तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं और जानते हैं इन facts के बारे में सबसे पहले हम बात करते हैं brain के बारे में आपको पता है कि हमारा brain तीन पॉंड से भी कम वेटका होता है फिर भी यह सबसे complex चीज है brain के अंदर 86 billion neurons होते हैं जो एक दूसरे को signals भेशते रहते हैं लगाता और ये neurons हर सेकिंड में 1000 signals भेश सकते हैं क्या आपने कभी सोचा है कि आपके सोचने का जो process है वो कितना तेज है और कितना efficient है हमारा brain एक तरह का power house है ये हमारी body के केवल 2% body weight के बराबर होता है लेकिन ये हमारी body की total requirement का 20% energy को consume करता है brain के neurons जानी nerve cells इतने fast signal भेशते हैं कि एक neuron एक seconds में 200 mil per hour की speed से signal भेश सकता है ये speed सोचो आतिकार की speed से भी जादा तेज है number 2 आपका दिल आपका heart हमारा दिल एक दिन में एक लाग से भी जादा बार धलगता है धग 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 करीब 70-80 beats per minute के इसाब से लेकिन आपने कभी सोचा है कि जब आप exercise करते हैं तो आपका heart की beat यानी heart rate 220 per minutes तक भी चला जाता है और कई बार इससे जदा भी जा सकता है और उतनी तेजी से blood body में circulate करता है आपका दिल हर दिन में करीब 7,500 liter blood को आपकी body में pump करता है एक बहुत बड़ा fact ये भी है कि अगर आपके body की arteries को एक line में लगा दिया जाए उसको pro दिया जाए तो ये 6,000 miles तक stretch हो सकती है यानि कि आपकी arteries दुनिया का धाई चकर लपेड सकती है अगर आप इसको एक line में लगा दे ये है कुदरत उस बनाने वाले की फिर भी हम उसका शुकर अदा नहीं करते और नमर 3 हमारी skin रोजाना लगवब 50-70,000 dead cells को shed out करती है इसका मतनब है कि हर 28 दिन के बाद आपकी skin की एक नई layer आपको मिल जाती है नई layer replace हो जाती है और interesting fact ही है कि आपकी skin के अंदर एक छोटी सी gland भी होती है जिसको sebaceous gland कहते हैं जो एक natural oil पोगूस करती है ये oil आपकी skin को hydrate रखता है और skin को smooth बनाता है इसकी tone texture को improve करता है आप सोचिए skin इतनी sensitive होती है जिसकी 5 different type के sensations होते है या sensors होते है जो आप महसूस करते हैं जैसे touch, pain, warmth, cold and pressure और number 4 आपकी हड़िया, bonds हमारी body में total 206 हड़िया होती है बड़े लोग ने लेकिन जब आप पैदा होते हैं उस समय इन हड़ियों की जो तादाद है वो 270 होती है हाँ, छोटे बच्चों में ज़ादा हड़िया होती है ये bonds जो है, वो age के सासजे जैसा बड़े होते है वो fuse होती जाती है और फिर कुल मिलाके total 206 हड़िया रह जाती है और ये भी interesting है कि हमारी bonds living tissues है अगर आप किसी bone को break करते हैं या fracture हो जाता है तो वो heal होकर खुद से जुड़ जाती है फिर से उतनी strong बन जाती है आपको ये सुनकर अच्छा लगेगा कि हमारी bonds still से भी जादा strong होती है, especially जब हम compare करते है weight to strength ratio और नमबर पाँच, body muscles हमारी body में 600 से जादा muscles होती है और जो सबसे strong muscle है आपकी body के, वो होती है आपके जब्रे में जिसको messenger के नाम से जानते हैं और जब आप mistake करते हैं या आपको चबाते हैं तो उस समय ये जो muscle है वो अपनी maximum strength पर काम करते है नमबर छे, आपकी body का defense system, यानि के आपका immune system ये हमारी बहुत सी बीमारियों से रक्षा करता है बीमारियों से लेने में मदद करता है हमारा immune system इतना advance है कि हर दिन आपकी body countless germs और viruses को recognize करती है फिर उनको destroy भी करती है इसी immune system की ये जैसे एक ही दिन में करोर से भी ज़ादा germs और viruses को identify करके मार दिया जाता है सोचे इसमें white bread cells जो है वो एक एहम role play करती है और उसमें ये WBC का जो एक special cell होता है जिसको हम P cells कहते है जो directly infected cells को destroy करता है ये 24 by 7 आपकी body में army की तरह patrolling करते है और दुश्मन को ठिकाने लगाते है जहां पर जोन कोई दिसमन मिल जाता है interesting बात देखी ये भी है कि आपका immune system हर दिन नई strategies develop करता है ताकि आपके body को नए diseases से infections से खत्रोचे बचा सकी क्योंकि नए infections आते रहते हैं उसको नए तरीके से तैयारी करने पर करते हैं और number 7 हमारी आख है आखों का जो cornea है सबसे अगला जो हिस्सा होता है front part जो होता है वो cornea कहलाता है ये बहुत ज़्यादा मैं कोँगा body का सबसे ज़्यादा sensitive part यही होता है और ये body का only part है जो directly oxygen receive करता है atmosphere से बिना blood supply कोईगी हमारी आखों की retina में करीब 120 million light sensitive cells होती है जो light को detect करती है और उसे image में process करके convert करके brain को वेशती है तब हमें कोई चीज दिखाई देती है आपकी जो IQ muscle आईरिस वो भी body की सबसे तेज muscle होती है और ये करीब हर minute में thousand times है वो contract या relax कर सकती है तो दोस्तों ये थे कुछ amazing facts हमारी body के बारे में कौन सा fact आपको सबसे ज़्यादा interesting लगा comment में जरूर बताएं और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो like और share जरूर करें और ऐसे ही और fascinating health informative वीडियो देखने के लिए हमारी channel को subscribe करना बिलकुल न भूले मिलते हैं अगले किसी और वीडियो में तब तक के लिए stay curious and stay healthy thank you धन्यवाद